Hey everyone, welcome back to my channel. I am your host Aman and you watching Top Gear Xtreme. तो कैसी है मेरी टीजेक्स फैमिली? I hope सब बढ़िया ही होंगे। तो भाई जो आज की वीडियो है वो कोई ना रिव्यू है ना कुछ है। आज आपके लिए एक फ़ायदे की डील ला रखा हूँ। लोग काफ़ी परेशान हैं, Secondhand गाड़ियाँ ढूंढ रहे हैं, तो आपके लिए मैं एक Secondhand गाड़ी लाया हूँ। और भाई ऐसा तो है नहीं कि मेरा कोई डीलर होगा काम है, मैं सोच क्योंकि मैं अपने के लिए भी एक गाड़ी ढूंढ रहा हूँ एंड लोग मार्केट में काफ़ी बेवकूफ़ बना रहे हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों को भी ऐसी गाड़ी ढूंढ के दूँ। क्योंकि भाई जो आज की गाड़ी है वो डायरेक्ट आपको पार्टी से दिलाऊंगा, इसमें कोई ना ब्रोकरेज चार्ज होगी ना कुछ होगा, जो भी होगा सारा ट्रांसपेरेंसी होगा। तो कौन सी गाड़ी है, कितने की है और गाड़ी की डिटेल क्या है, सीधा मैं आपको अब जाके दिखाता हूँ गाड़ी। जी तो जिस गाड़ी की मैं बात कर रहा था आपके सामने है सिक्स फोर दो हज़ार ग्यारह मॉडल है, ये Z X I model, petrol, pure petrol, top model. And ये डायरेक्ट अपनी डील, ये कोई ना कोई बीच में डीलर आ रहा हो या कुछ, ये डायरेक्ट पार्टी की गाड़ी है। एंड आपको मैं स्टार्टिंग में ही क्लियर कर दूं, ये किसी गवर्नमेंट ऑफिसर की गाड़ी है, ये नहीं कह सकते किसी लड़के की है तो कैसी चली होगी कैसी नहीं चली होगी। एंड जो भी बताऊंगा इस वीडियो में सब सच बताया जाएगा, ये कुछ नहीं रहेगा फेक कि भैया पूरी ओरिजिनल है क्या है। तो इस गाड़ी में भाई दो से तीन पैनल पेंट है लगभग लगभग। एंड जब आप सामने आओगे तो आपको दिख ही जाएगा। बट हम ये कह सकते हैं इसका इंजन, गियर बॉक्स जो मेन पार्ट है वो काफ़ी रिफाइन एंड काफ़ी टच कंडीशन का है, टाइम टू टाइम सर्विस हो रखी है गाड़ी की और टाइम टू टाइम हर चीज़ मेंटेन, पूरी पैम्पर करी हुई है गाड़ी। एंड अगर मैं आपको सारी डिटेल पास से दिखाऊं तो कैसी है गाड़ी की कंडीशन, तो एक बार पेंट क्वालिटी देखो, गाड़ी का पेंट क्वालिटी कैसा है। आज तक बोनेट ऐसा कुछ नहीं कि पेंट हो रखा हो या कुछ, पूरा ओरिजिनल है। एंड ये गाड़ी आती है आपकी four five speed manual gear box में। एंड ये गाड़ी आती है सोलह सौ सी सी में, प्योर पेट्रोल की गाड़ी है, no C N G no nothing. And एक बार आपको साइड पूरा साइड वॉक अराउंड कराऊँ तो गाड़ी आपकी साइड से ऐसी लगती है, ना डेंट है ना फालतू के स्क्रैचेस, गाड़ी जैसी है ओ ई एम है एंड पूरी स्टॉक है, कंपनी के एलॉय नो नो नथिंग, कोई आफ्टर मार्केट एलॉय कुछ नहीं है। एंड अगर मैं पीछे से दिखाऊँ कि गाड़ी पीछे से हमारी लगती कैसी है, तो अगर आप पीछे से दिखाओ तो ये रहा अपना badging वैजिंग Maruti Suzuki S X four Z X I, जैसे मैंने बताया टॉप मॉडल है, कोई बेस मॉडल कोई बीच का मॉडल है नहीं, पूरा टॉप मॉडल गाड़ी है। एंड अगर हम इसका टायर कंडीशन की बात करें कैसे है टायर, तो भाई फर्स्ट ऑफ ऑल आपको इसमें एलॉयज़ मिलते हैं। एंड अगर टायर की कंडीशन दिखाऊं तो आप ये कह सकते हैं भाई fifty percent forty five to fifty percent इसके टायर बचे हैं। एंड आप लेके ये नहीं है कि लेते के साथ ही आपको भाई टायर चेंज कराने काफ़ी मोटा खर्चा है, ऐसा कुछ नहीं है। और दिखाऊंगा अगर गाड़ी इंटीरियर से इंटीरियर से कैसे है, क्योंकि भाई गाड़ी का इंटीरियर ये गाड़ी की किलोमीटर अच्छे से बता देता है। तो अगर हम इसके डोर की बात करें तो पूरा डोर ट्रिम देखो, टॉप मॉडल है तो आपको पूरा ये वुडन फिनिश में मिलता है, ये कोई आफ्टर मार्केट नहीं कराया है, हाइड्रोटिप ये कंपनी के तरफ से ही आया है। एंड अगर आप पूरा उसका डोर पैनल देखो, कहीं से वेयर एंड टेयर बिल्कुल कुछ नहीं है, एकदम प्रॉपर जैसे कंपनी से नया आता है वैसा का वैसा है, बस हल्की फुल्की ड्राई क्लीन की जरूरत है। एंड अगर हम सीट कवर की बात करें तो जिनकी ये गाड़ी है उनने सीट कवर भी थोड़े टाइम पहले ही डलवाए थे, तो सीट कवर भी काफ़ी साफ सुथरे है, बस जैसा मैं बता रहा हूँ ड्राई क्लीन की जरूरत है और कुछ नहीं। तो एक बार हम चलते हैं ड्राइवर की साइड और आपको पूरा स्टीयरिंग दिखाते हैं कि कितना वेयर एंड टेयर स्टीयरिंग हो रखा है। अगर हम ड्राइवर साइड आ गए हैं तो ड्राइवर साइड की बात करें तो हम इसका इस साइड का गत्ता दिखाएं तो आपको क्या क्या कंट्रोल मिलते हैं, पावर पावर विंडो, अपना साइड मिरर एडजस्टेबल और अपना सारे डोर्स का कंट्रोल। और देखो पूरा गत्ता साफ है, जैसे मैंने आपको बताया टॉप मॉडल है तो ये सारा कंपनी की साइड से ही मिलता है। अगर हम चलते हैं स्टेयरिंग स्टेयरिंग पे, तो स्टेयरिंग की हालत कैसी है भाई, दो हज़ार ग्यारह मॉडल गाड़ी है। तो भाई अगर आप स्टेयरिंग देख सकते हो हल्का फुल्का वेयर एंड टेयर हल्का सा मिटा हुआ है, क्योंकि नॉर्मल सी बात है भाई, इंडिया में रह रहे हो, पसीना घर हाथों में बहुत रहता है, तो उससे चीज़ें मिट जाती है। एंड अगर आप बीच का कंसोल देखो तो भाई जिसको बोलते हैं ना, जैसे एस एक्स फोर नहीं आती थी वैसी हालात में एकदम साफ सुथरा, ना कुछ वेयर एंड टेयर ना कुछ खराबी, सब कुछ अच्छा चल रहा है। और ए सी इस गाड़ी का भाई इतना चिल्ड है कि भाई अब नॉर्मली गर्मी में निकलोगे पैंतालीस डिग्री भी बाहर हो रहा होगा, देख सकते हो अभी चालीस डिग्री हो रहा है, तब भी पैंतालीस डिग्री भी हो रहा होगा, तो भाई गाड़ी के अंदर आपको ठंडा ही रहेगा, ऐसा कुछ नहीं है। और अगर हम किलोमीटर की बात करें भाई गाड़ी चली कितनी है, तो भाई दो हज़ार ग्यारह की गाड़ी है, ये चल रही है eighty three thousand four hundred seventeen kilometre only. भाई इस गाड़ी के लिए ये एट्टी थ्री अस्सी हज़ार किलोमीटर कुछ भी नहीं है। और ये भी नहीं है कोई मीटर पीछे हो रखा हो, भाई जेन्युइन मीटर है, इस चीज़ की गारंटी उल्टा मैं भी दे सकता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है कि भाई मीटर पीछे हो रखा हो इस गाड़ी का, बिल्कुल मीटर पीछे नहीं हो रखा। और अगर मैं इसकी सेल्फ की बात करूँ कि भाई सेल्फ में आवाज़ कैसी है इंजन की, तो मैं आपको साथ ही साथ सेल्फ मार के भी दिखा देता हूँ कि गाड़ी की सेल्फ और इंजन की नॉइज़ कैसी है। तो आपने देखा होगा गाड़ी स्टार्ट हो गई और अंदर बिल्कुल आवाज़ नहीं, गेट वेट सब खुले हुए गाड़ी के। तो मैं अगर अब इंजन नॉइज सुनाता हूँ, इंजन खोल के कि हुड इंजन अपने इंजन की आवाज़ है कैसी। अगर हम इसके इंजन, जैसे मैंने आपको बताया मैंने गाड़ी स्टार्ट कर दी, एक बार अब इसके इंजन नॉइज सुनो, मैं चुप हूँ और ध्यान से सुनना। भाई जैसे नई गाड़ी के इंजन की आवाज़ आती थी ना एकदम साइलेंट, भाई वही है। और ना भाई पूरे यूट्यूब में कोई भी व्लॉगर हो कुछ भी हो, वो ना इतना डिटेल से नहीं दिखाता। भाई मैं एक साथ सौ गाड़ी नहीं दिखा रहा, मैं एक एक बार में एक गाड़ी दिखा रहा हूँ, तो काफ़ी अच्छे से दिखा रहा हूँ। और भाई अगर मैं इसका इंजन ऑयल की ये भी निकाल के देखूँ तो कोई भाई बैक नहीं है इंजन में, आप देख सकते हो ब्लो बैक जो आता है पूरा, कहीं से भी थोड़ा सा भी स्मोक वापस नहीं आ रहा। मैंने प्रॉपर इंजन ऑयल की जो तार होती है बाहर निकाल रखा और देख सकते हो बिल्कुल धुआं बिल्कुल भी नहीं आ रहा। आप लोग सोच रहे होंगे यार गाड़ी पता नहीं कितने कितने लाख की पड़ेगी, कितने मतलब तीन चार लाख जो भी पड़ेगा एक्स वाई जेड। लास्ट में आपको मैं बताऊंगा यार कितने की पड़ रही है, और ऑन टेबल बिल्कुल नेगोशिएबल होगा जो भी रेट होगा। अगर मैं अंदर जाकर मैं एक बार ए सी का भी दिखा दूँ कि अंदर कितना गाड़ी स्टार्ट और ए सी ऑन करने के बाद कितना अंदर नॉइज़ आ रहा है या नहीं आ रहा है। एक बार अंदर चलते हैं, आपको फिर दिखाता हूँ मैं। मैं आ गया हूँ कैबिन के अंदर, सारे आप देख सकते हो सारे गेट मैंने बंद कर दिए, शीशे बंद कर दिए, ए सी ऑन कर दिया है। और उसके बाद अगर मैं अपना फीडबैक दूं, सच्चा फीडबैक दूंगा, ये नहीं कोई कोई पैसा दे के वीडियो बना रहे हैं कुछ, भाई सच्चा फीडबैक दे रहा हूँ। ए सी भाई सुपर कूल, बहुत अच्छा ठंडा कर रहा है और अंदर साइलेंट कैबिन है भाई, लिटरली साइलेंट कैबिन है। ऐसा कुछ भी नहीं है कि भाई कुछ फालतू की रोड नॉइज आ रही हो या कुछ आ रही हो। और भाई सिटिंग पोस्चर भाई एकदम कमांडिंग, ऊंचा ऊंचा लगता है। सेडान होने के बाद भी भाई हल्की सी कॉम्पैक्ट एस यू वी की फील गाड़ी देती ही देती है।
मैं ये बोलूंगा जो भी भाई गाड़ी लेगा, दिल्ली से भी लेगा तो भाई तीन साल दिल्ली में चलेगी, और दिल्ली के बाहर लेगा तो भाई मैं बोलूंगा सोने में सुहागा है गाड़ी। आप इजी ये गाड़ी ले सकते हो आंख बंद करके, जिसको बोलते हैं अपना लो सर्विस कराओ, टंकी फुल करानी है फुल कराओ, आधी करानी, जितने की भी जिसकी चाहत, जितना तेल डलाना उतना डाल, डाल के अपना चलाओ। भाई सी एन जी लगानी है तो सी एन जी भी लगा सकते हो, बट ये प्योर पेट्रोल की गाड़ी है, इसमें कोई सी एन जी नहीं लगी, तो इस चीज़ की आपको टेंशन नहीं लेनी पड़ेगी भाई सी एन जी में गाड़ी चली है, इंजन में लोड पड़ गया होगा या कुछ। भाई प्योर पेट्रोल गाड़ी है, दस बार बोल रहा हूँ, बहुत सुपर स्मूथ भाई, बुलबुल का बच्चा है ये गाड़ी। एक बार मैं आपको सारे इसके जॉइंट्स दिखा देता हूँ कि भाई कोई पार्ट इसका रिप्लेस तो नहीं, कोई मेरा भाई दूर से आए और सोचे कि यार भाई एक्सीडेंट हो या कुछ ना, तो मैं सारी सील गाड़ी की आपको दिखा देता हूँ लास्ट तक। जैसे कि मैंने बताया था मैं आपको अगर सीलेंट भी दिखा दूंगा कि गाड़ी का कोई पार्ट चेंज है या नहीं है। आप देख सकते हो भाई कंपनी से ही आता है पूरा सील, तो इस दरवाजे में भी आपकी सील है। एंड भाई पीछे वाला दरवाज़ा आप देख सकते हो, यहाँ भी प्रॉपर सील है, ये भी नहीं है कि कोई दरवाज़ा चेंज हो रखा हो। तो मैं आपको बूट भी दिखा देता हूँ। बूट हमने खोल दिया, अगर हम बूट पर जाते हैं तो भाई ये अपना बूट खोला हमने, एंड देख सकते हो यहाँ भी प्रॉपर सील है भाई, ये भी नहीं कि कोई डिग्गी पीछे ठुकी हो, चेंज हुई हो कभी कुछ। और एक बार इसकी डिग्गी देख लो कितनी साफ है। और इसमें प्लस पॉइंट क्या है भाई, इसमें ना स्टेपनी भी अलॉय मिलता है, तो भाई स्टेपनी का भी कोई लफड़ा नहीं है कि भाई स्टेपनी लगा रखी हो तो बुरी लगेगी गाड़ी, नहीं। और इस साइड का भी मैं आपको दिखा देता हूँ, आप देख सकते हो प्रॉपर सील है भाई, कंपनी की सील है, कोई रिपेयर्ड नहीं है, कोई कुछ नहीं है। और आगे से भी मैं आपको दिखा देता हूँ, पूरी भाई प्रॉपर सील है, प्रॉपर सील, ये नहीं कि बाद में कुछ बनाई हो। और रही बोनेट की, बोनेट की भी दिखा देते हैं। अगर बोनेट की बात करें तो देख सकते हो प्रॉपर सील है, ये नहीं कोई रिपेयर्ड है सील, प्रॉपर सील है। और पूरे यूट्यूब में भाई कोई ऐसा ऐसी वीडियो नहीं दिखाता कि भाई Secondhand गाड़ी बेच रहा है और प्रॉपर खुद अपनी सारी डिटेल दे रहा है। और एप्रॉन्स की बात है, आप एप्रॉन्स देख सकते हो, कोई रिपेयर नहीं है, कोई वेल्ड नहीं है। एंड भाई इंजन भी अच्छा, अपना मैकेनिक लाओ, गाड़ी को जितनी मर्जी दिखाना है दिखाओ, कोई हमको दिक्कत नहीं है भाई, गाड़ी है टॉप नॉच कंडीशन की। सो भाई इस वीडियो की जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट पार्ट और क्लिप बोल सकते हो कि भाई ये गाड़ी है कितने की, तो भाई मैं आपको एक बार वापस क्रॉस चेक कर देता हूँ। ये गाड़ी है दो हज़ार ग्यारह model, Z X I top model, pure petrol, गाड़ी चल रही है eighty three thousand something something, मतलब आप लगा सकते हो एट्टी फोर थाउजेंड लगा लो, उससे ज़्यादा नहीं है, एट्टी फोर के अंदर ही मिलेगी आपको ये गाड़ी। इंश्योरेंस इसका वैलिड है और जो इसकी इंश्योरेंस वैल्यू की इंश्योरेंस वैल्यू है इस गाड़ी की है थ्री लाख प्लस। तो भाई हम गाड़ी की डिमांड क्या कर रहे हैं भाई, अगर मैं बोलूँ कि आपको लगेगी थोड़ी कॉस्टली, बट ये मैं बोल सकता हूँ भाई ये गाड़ी है इंजन वाइज एकदम टच, मैं बोल सकता हूँ तीन चार पैनल पेंट है, ये भी नहीं कोई मेजर पैनल पेंट हो गया, सामने आएगा सब दिखा दिया जाएगा कि क्या क्या है, ऐसा छुपाने वाली बात कुछ नहीं रहेगी ना, कोई एक्सीडेंटल है। एंड ये ऑफिसर की, सरकारी ऑफिसर की एक गाड़ी है। तो भाई इस गाड़ी की हम डिमांड कर रहे हैं दो लाख दस हज़ार, और जो ऑन टेबल भाई बिल्कुल आपका मान सम्मान करा जाएगा कि कम जितना हो सकेगा उतना कम करेंगे कि आपके भी पॉकेट में ज़्यादा भारी ना बढ़े और ना जिनका जो इनको ओनर है उनका लॉस हो। तो बताना आपको गाड़ी कैसी लगी, और ऐसी कोई वीडियो चाहिए तो बताना मेरे को कमेंट में आके। तब तक मिलते हैं ऐसी किसी नई वीडियो में, तब तक like share and subscribe my channel. Thank you so much.